नमस्कार, मैं डॉक्टर मानक जैन, सह आचार्य इतिहास विभाग एसपीसी गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर। मैं आज M.A Final History का एट्थ बी पेपर पढ़ाऊँगी। पेपर का नाम है गांधी दर्शन। इससे पहले हमने देखा गांधी जी और असहयोग आंदोलन। आज हम देखेंगे गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट। इस आ, इस समय यह उन्नीस सौ उनतीस का समय है। इस समय संपूर्ण देश में असंतोष फैल रहा था। उस समय जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस प्रमुख व्यक्ति थे। अंत में यह निर्णय लिया गया कि यदि सरकार 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस तक औपनिवेशिक स्वराज्य प्रदान नहीं करती है तो कांग्रेस अपना लक्ष्य पूर्ण स्वराज घोषित करेगी। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की रात को 12 बजे रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा लहराया गया और यह निश्चय किया गया कि 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस मनाया जाएगा। इसके बाद गांधी जी ने 11 सूत्री मांगे सरकार के समक्ष रखी। उन्होंने घोषणा की कि केवल आश्रम के निवासी ही जिन्होंने सत्याग्रह की भावना और अनुशासन को ग्रहण किया है, आंदोलन में भाग लेंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने से पूर्व गांधी जी ने लॉर्ड इरविन को पत्र लिखा, उसे प्रिय मित्र बताते हुए रास्ता खोजने की प्रार्थना की। गांधी जी ने वायसराय को पत्र लिखकर ब्रिटिश राज्य के संगठित बल का अहिंसा की सक्रिय शक्ति से सामना करने की पूरी योजना रख दी। 12 मार्च 1930 को गांधी जी अपने 79 सहयोगियों के साथ नमक कानून तोड़कर नमक बनाने के लिए साबरमती से दांडी की ओर चल पड़े। यह अभियान 241 मील लंबा था और 24 दिन में पूरा हुआ। 5 अप्रैल को गांधी जी दांडी पहुँचे तथा समुद्र के किनारे से नमक के ढेले चुनकर गांधी जी ने नमक कानून को तोड़ा। इसके पश्चात संपूर्ण राष्ट्र में अहिंसक आंदोलन प्रारंभ हो गया। गांधी जी ने घरसाना के नमक गोदामों को लूटने के लिए भारतीयों को संगठित किया, लेकिन गांधी जी ने इससे गांधी जी को इससे पूर्व गिरफ्तार कर लिया गया। कांग्रेस को गैर कानूनी संगठन घोषित कर दिया गया, जिससे सविनय अवज्ञा आंदोलन में और तीव्रता आ गई। सविनय अवज्ञा आंदोलन ने एशिया में अंग्रेजों की नैतिक सत्ता समाप्त कर दी। ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों को डंडों और राइफलों से पीटा, किंतु भारतीय न चीखे, न शिकायत की, न पीछे हटे और उस आंदोलन ने इंग्लैंड को शक्तिहीन और भारत को अजय भी बना दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन ने सरकार को चारों तरफ से आर्थिक कठिनाई में डाल दिया।
15 जनवरी को गांधी जी सहित सभी कांग्रेसी नेता जेल से रिहा कर दिए गए। 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन पैक्ट हुआ तथा सभी प्रकार के अध्यादेश वापस ले लिए गए। वह नमक बनाने की सीमित अनुमति के साथ साथ सभी राजनीतिक बंदी रिहा कर दिए गए। 28 दिसंबर 1931 को भारत आने पर इरविन की जगह वेलिंगटन नया वायसराय बनकर आ चुका था। उसने अब उसने अध्यादेश जारी कर दिए। अतः गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की घोषणा की, लेकिन इससे पूर्व ही गांधी जी को गिरफ़्तार कर लिया गया। इससे सविनय अवज्ञा आंदोलन और तीव्र हो गया तथा जेल जाने वालों की संख्या एक लाख पच्चीस हज़ार तक पहुँच गई। गांधी जी 8 मई 1933 को रिहा कर दिए गए और 19 मई को आंदोलन 11 सप्ताह के लिए स्थगित कर दिया गया। इसके बाद व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया, जिसे भी 7 अप्रैल 1934 को समाप्त कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी के नेतृत्व में किया गया एक ऐसा अहिंसक आंदोलन था, जिसने भारत में अंग्रेज़ी साम्राज्य की नींव हिला दी। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के दांडी अभियान की तुलना एल्बा से लौटकर आने के बाद नेपोलियन के पेरिस अभियान से की है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के परिणाम स्वरूप 1935 में भारत शासन अधिनियम में ब्रिटिश सरकार को सीमित मात्रा में प्रांतीय स्वायत्तता स्वीकार करनी पड़ी। इति नमस्कार।